नमस्कार दोस्तों, Pro Trading Art में आपका स्वागत है। अभी हम लोग देखने वाले हैं identifiers के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, Pine Script में समझना स्टार्ट करते हैं कि identifiers होता क्या है। तो identifiers are names used for user defined variables and functions. कहने का मतलब है अगर हम लोग अपना खुद का फंक्शन बनाते हैं, वेरिएबल नाम डिफाइन करते हैं, उन सभी को हम लोग क्या कहते हैं, identifiers नेम कहते हैं। कहने जैसे मान लो आप सभी लोगों का कोई ना कोई नाम है जिस नाम से आपको पुकारा जाता है, है ना। उसी तरह से अगर हमें कल को कोई फंक्शन बनाना है, सपोज कोई हमने कल फंक्शन बना लिया, उसे फिर से प्रोग्राम में कहीं पे भी यूज करना है तो इसे कॉल करना पड़ेगा ना। तो इसका जो नाम हमने डिफाइन किया है उसी नाम से कॉल करेंगे तो फंक्शन का क्या है, आइडेंटिफायर नेम है, ठीक है ना। तो इसे लिखने के कुछ रूल हैं जो आपको याद रखने हैं। They must begin with an upper case, यानी वो हमेशा अपर केस से स्टार्ट होना चाहिए, और लोअर केस, या फिर आप लोअर केस से स्टार्ट करो, और अंडरस्कोर, यानी इन तीनों में से ही आपको किसी न किसी एक से फर्स्ट कैरेक्टर स्टार्ट करना पड़ेगा identifiers नेम के लिए, चाहे आप वेरिएबल बनाओ या फंक्शन बनाओ, ठीक है ना। यहाँ पे आप कोई भी डिजिट नहीं ले सकते हो, ये चीज़ आपको याद रखना है। लेकिन सेकंड थर्ड कैरेक्टर में आप डिजिट वगैरह ले सकते हो। The next characters can be letters, underscore और डिजिट्स। सेकंड उसके बाद जितने भी नेक्स्ट कैरेक्टर होंगे, यानी फर्स्ट कैरेक्टर के बाद जितने भी होंगे उसमें आप कोई भी लेटर लो या फिर डिजिट लो या फिर अंडरस्कोर लो, ठीक है ना। लेकिन आपको हमेशा ही याद रखना है फर्स्ट कैरेक्टर कभी भी इन तीनों के अलावा कुछ भी नहीं हो सकता है, अपर केस, लोअर केस और अंडरस्कोर, ठीक है ना। They are case sensitive, ये केस सेंसिटिव है। इसका कहने का मतलब है कि अगर सपोज आपने ओपन लिखा इस तरह से, माउस से लिखने में प्रॉब्लम हो रहा है मुझे, देखो ओपन लिखा, ये इक्वल्स टू इक्वल्स टू कभी भी नहीं हो सकता है इस ओपन के, ठीक है ना। ये हमने लिख दिया है स्मॉल लेटर में और ये पूरा का पूरा कैपिटल लेटर में, ये दोनों कभी इक्वल नहीं हो सकता, दोनों का दो मीनिंग है, ठीक है ना। ओके, उसके बाद देखिए here are some examples, कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये फर्स्ट कैरेक्टर हमेशा क्या है, स्मॉल लेटर से हमने लिख दिया यहाँ पे, इसमें क्या लिखा, अंडरस्कोर से लिखा है ना। तो इसी तीनों में से कुछ लेना, यहाँ पे मैक्स, यहाँ पे एम कैपिटल में लिखा, यानी हमेशा फर्स्ट लेटर जो होगा वो इसी तीनों में से कोई होगा। यहाँ हमने थ्री लिख दिया तो ये रॉन्ग माना जाएगा, ठीक है ना। इस तरह से आप कभी भी नहीं लिख सकते हो। उसके बाद देखो सेकेंड थर्ड आप कुछ भी लिखो इन तीनों में से, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दो वर्ड को हम लोग डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, कैमल केस के रूप में लिख दिया हमने, function name, जैसे किसी का फर्स्ट नेम लास्ट नेम, इस तरह से अगर एक साथ लिखना हुआ तो दोनों वर्ड को डिफ्रेंशिएट करने के लिए कैमल केस के रूप में लिख देंगे, यानी सेकंड वर्ड जो होगा ना वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट कर देंगे, या फिर आप अंडरस्कोर से भी डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। देखो यहाँ पे मैक्स लेन ये भी है, मैक्स लेन ये भी है, मैक्स लेन ये भी है, यहाँ पे ये स्नेक केस बोला जाएगा, कैपिटल लेटर में हमने सब लिखा है, यहाँ पे भी ये स्नेक केस ही है और ये कैमल केस है। तो इस तरह से तीनों का थ्री मीनिंग हुआ प्रोग्रामेटिकली, तीनों तीन चीज़ें, ठीक है ना, इसे कभी भी एक नहीं मानना है। तो चलिए इसके बाद देखते हैं, the Pine style guides recommends using upper case that means snake case for constant and camel case for other identifiers. कहने का मतलब है अगर आपने प्रोग्राम में कहीं पे कांस्टेंट वेरिएबल बना रहे हो, जैसे मान लिया आपने कि हमें पूरे प्रोग्राम में ग्रीन कलर यूज करना है जो कि कांस्टेंट है, कभी इसे आप चेंज नहीं करने वाले हो, तो इसे आप कैपिटल लेटर में लिख दोगे इस तरह से स्नेक केस के रूप में, है ना। जैसे मैक्सिमम कितना लुक बैक करना है आपको हंड्रेड कैंडल तक का, तो ये आप यहाँ पे कांस्टेंट में लिख दिया। इसे भी आप चेंज कर सकते हो नो डाउट, लेकिन आपको रिकमेंड किया जाएगा कि इस तरह से लिखा हुआ है, इसका कहने का मतलब है कि आप वो क्या कर दियो, कांस्टेंट कर दियो। इसका आप हमें सिंपल सा यही समझना है कि उसे चेंज नहीं करना है। सपोज आप अपना कोड पब्लिक कर रहे हो और उसे कोई रीड करेगा तो इस तरह से आप अगर लिखते हो तो उसे ईजिली समझ में आ जाएगा कि इसका मतलब है कि इसे हमें चेंज नहीं करना, ये कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है ना। अब यहाँ पे जैसे कैमल केस में लिख दिए हैं फास्ट लेंथ, ये सेवन हमने मान लिया है, तो इसे हम लोग इजीली चेंज कर सकते हैं और ये मनी वेरिएबल के इसे हम चेंज कर सकते हैं इजीली, नो डाउट, कभी पर भी। यहाँ पे इंट मान लिया, यानी हमेशा ये इंटीजर ही होगा, ये हमने यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब देखो यहाँ पे कोई function name लिख रहे हैं, है ना, जीरो वन, यानी इसमें कोई भी अगर बुलियन वैल्यू आता है यानी ट्रू और फॉल्स आता है तो उसके अनुसार हम लोग यहाँ पे रिटर्न करेंगे। ये टर्नरी ऑपरेटर है, ये सब क्या है बाद में डिटेल्स में बताऊंगा, ठीक है ना। यहाँ कहने का मतलब है सिंपल से, अगर इसमें ट्रू होता है तो वन रिटर्न कर दो, अदरवाइज जीरो रिटर्न कर दो, ठीक है ना। ओके, तो अब इन सभी को हम लोग एग्जाम्पल में देखते हैं और उसे समझते हैं कि हमने यहाँ पे क्या-क्या सीखा। तो आप एग्जाम्पल जो भी मैं बताऊंगा ना उसे कम से कम आप कोशिश करो सेम टू सेम कॉपी करके भी आप लिख लो उसे, ठीक है ना। तो अभी से प्रैक्टिस करते रहोगे ना तो आपके लिए ईजी रहेगा समझना। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं। देखो यहाँ पे pine editor में यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह से ये खुल जाएगा और यहाँ पे ओपन है, ठीक है ना। ओपन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा न्यू ब्लैंक indicator. ये पहले वाला पूछ रहा है कि यहाँ इसे सेव करना है या नहीं करना, तो हमें सेव नहीं करना इसे, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं। अब तो सबसे पहले आपको अब यहाँ पे इतना तो अब आपको मालूम होगा ये सब क्या किया गया है। जैसे यहाँ पे कमेंट लिखा गया है, यहाँ पे हमने वर्जन डिक्लेयर किया है और ये क्या है आपको याद होगा तो डिक्लेरेशन स्टेटमेंट है ये, ठीक है ना। हमें क्या बनाना है, indicator बनाना है। तो हमें क्या बना दो आज, delphic phenomenon बनाता हूँ जो थ्री मूविंग एवरेज का यूज से बनाया जाता है। यहाँ पे अगर थ्री मूविंग एवरेज ड्रॉ करोगे ना, चार, अठारह और चालीस, फोर, एटीन एंड फोर्टी, इन तीनों को हम लोग एक साथ ड्रॉ करने वाले हैं और delphic phenomenon बनाने हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा इसका नेम हम लोग, ये टाइटल है बाय the way, ठीक है ना, ये पोजिशनल आर्गूमेंट दे रहा हूँ यहाँ पे, Delphic, D E L P H I C, delphic P H short में रखता हूँ, ठीक है ना। डेल्फिक हो गया। और यहाँ पे शॉर्ट टाइटल वगैरह भी सारा चीज़ दे सकते हो। हमें ओवरले, अब यहाँ पे जो दे रहा हूँ ना ये कीवर्ड आर्गूमेंट है, ये सभी बताऊंगा डिटेल में। ओवरले इक्वल्स टू ट्रू कर देते हैं, बाय डिफॉल्ट फॉल्स रहता है इसलिए हमें यहाँ पे ट्रू करना पड़ा। अब हमें चाहिए three moving average, S M A one कर लेते हैं यहाँ पे। देखो अब यहाँ पे हमने क्या सीखा था कि किस तरह से नेमिंग लिखना है आइडेंटिफायर नेम्स का, जैसे वेरिएबल नेम बनाना है S M A one, simple moving average first candle के फर्स्ट तरह टाइप का हमें चाहिए, एस एम ए वन कर दिया हमने, है ना। इसे इस तरह से वन एस एम ए नहीं लिख सकते हो, वन एस एम इस तरह से नहीं लिख सकते हो आप, ये गलत माना जाएगा, ठीक है ना। ओके, या फिर आप अंडर स्कोर से भी स्टार्ट कर सकते हो। तो हमने यहाँ पे एस एम ए वन करना है, तो हमने ये कर लिया S M A one equals to T A dot S M A. ये क्या है, बाय इनबिल्ट हमारा यहाँ पे सब चीज़ बना करके दिया हुआ फंक्शन, उस फंक्शन को हम लोग यूज कर रहे हैं। इसे हम लोग क्लोज के ऊपर करते हैं। तो पहला है हमारा फोर का, फोर पीरियड का, तो इसी को हम लोग कॉपी कर लेंगे, चार का हो जाएगा ये, अठारह का हो जाएगा और ये चालीस का हो जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या कर दोगे, आप इसे टू कर दोगे और इसे आप थ्री कर दो, है ना, चार हो गया। और इसे कर लेते हैं एटीन और इसे कर लेते हैं फोर्टी। हमारा एस एम ए बन के रेडी हो गया, सिंपल सा। अब इसे प्लॉट करना है तो इसी में क्यों ना एडिट कर दें, इसे एस एम ए वन कर देता हूँ, एस एम ए वन, और इसका कलर ले लेता हूँ कलर डॉट लाइम। ओके, अब आराम इसे बस जिस तरह से मैं करता हूँ ना, आप इसे कम से कम देख करके भी आप कर लो तो आपको धीरे धीरे समझने का आदी हो जाओगे। आप कहीं पे भी कोड देखोगे ना तो ईजिली समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में हो क्या रहा है इसमें। एस एम ए टू को प्लॉट कर दिया हमने, एस एम ए थ्री को प्लॉट कर दिया। और सेकेंड वाले जो ना इसका कलर एटीन पीरियड का जो है इसका कलर कैसा कर दूँ, रेड कर देता हूँ। और फोर्टी पीरियड का जो कलर है ना इसका कलर येलो कर देता हूँ। इसमें बहुत सारे यहाँ पे आर्गूमेंट्स हैं जिसे आप एंटर कर सकते हो। तो अभी मैं बहुत जितना कम से कम हो सकता है उतना लेकर के चलने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। बाद में सब एक एक चीज़ देखने वाले हैं। तो इसे आपको सिंपल से क्या करना है, सेव कर देना है। अब यहाँ पे डेल्फिक नाम रख देता हूँ, सीता डेल्फिक नाम रख देता हूँ और इसे सेव कर देता हूँ। और इसे आप क्या करोगे, ऐड टू चार्ट करोगे। इसमें कहाँ पे गलती हो गया है, overlay equals to true, okay okay okay, हमने यहाँ पे कोमा भूल गया है। देखो हमने यहाँ पे कोमा नहीं लगाया था तो इसलिए एरर दिखा रहा है। तो अब आपको भी समझ में आ जाएगा एक्चुअल में चल क्या रहा है। अब ये ऐड हो जाएगा, हमें यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा इसके लिए। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, सेव हो गया, ये ऐड टू चार्ट कर देंगे तो हमारा यहाँ पे चार अठारह और चालीस का यहाँ पे delphic phenomenon ये बन के रेडी है, ठीक है ना। सिंपल सा था। अब ये delphic phenomenon काम किस तरह से करता है, अगर मैं आपको ये दिखाना चाहूँ तो कहीं सिग्नल मिल रहा है मुझे delphic phenomenon का, एक सेकेंड देख लो आप।
डेल। उसके बाद ना मैं बाद में बताऊंगा एग्जैक्टली आप कोड से भी कैसे कर सकते हो, कोड ही आपको बता देगा कहाँ पे एक्चुअल में बन रहा है लिख करके। देखो यहाँ पे हमने पहले से भी किया था ये चीज़, देखो यहाँ पे है delphic phenomenon का बनता हुआ सिग्नल। कहता है delphic phenomenon अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड दोनों में होता है। तो फिलहाल मैं डाउन ट्रेंड का बता रहा हूँ कि अगर 40 पीरियड को क्रॉस करके एटीन्थ पीरियड नीचे आ जाता है, यहाँ पे नीचे आ गया और फोर पीरियड का फर्स्ट टाइम इसके ऊपर आता है और फिर से इसके नीचे क्लोज हो जाता है, तो वो डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहने वाला है, है ना। देखो एटीन्थ पीरियड फोर्टी पीरियड के नीचे चल रहा है और यहाँ पे फोर्थ पीरियड का जो है ये इसके ऊपर आया फर्स्ट टाइम और फिर से इसके नीचे आ गया, है ना, एटीन्थ पीरियड के नीचे आ गया, तो अब ये डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। और भी है कहीं, चलो रहने दो, होगा। तो हम लोग बाद में करने क्या वाले हैं, यहाँ पे जो हमें इस तरह से देखना पड़ रहा है तो हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पे सिंपल सा प्रोग्राम ही हमें बताए कहाँ पे इस तरह का सिनेरियो बन रहा है। तो वो चीज़ जब लोग हम लोग थोड़ा एडवांस लेवल पे पहुँचेंगे ना तो वहाँ पे ये सब चीज़ करना बताऊँगा आपको, तो ईजिली आप उसे कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो कितना सिंपल था, यहाँ पे हमने मुश्किल से छः से सात लाइन लिखा और हमारा काम हो गया, है ना। तो इस तरह से आप इसे आइडेंटि इसे हम लोग क्या बोलेंगे, आइडेंटिफायर नेम हो गया ये, एक्चुअल में क्या है, ये वेरिएबल नेम है, ठीक है ना। और ये सभी बिल्ट इन फंक्शन है, जैसे ऐसे में हो गया, ये सब क्या बिल्ट इन फंक्शंस हैं। तो इस तरह से आप नेम कर लिखते हैं हो किसी भी चीज़ का। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। आपको किसी भी तरह का डाउट है आप कमेंट करिए, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। और आपको वीडियो पसंद आया तो आप इसे निश्चित रूप से लाइक करिए। और इसमें आपको किसी भी तरह का सजेशन है ना, यानी आप क्या इम्प्रूव किया जा सकता है आपको सिखाने के लिए, वो चीज़ आप करो, मैं कोशिश करूँगा उसे और इम्प्रूव करने का उन चीज़ों का। तो जब तक आप कमेंट करके बताओगे नहीं तब तक तो मुझे पता कैसे चलेगा। आप ऑफलाइन क्लास में तो हो नहीं जो ऑन टाइम उसे सॉल्यूशन करें, ठीक है ना। तो आई होप आपको पसंद आया होगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।